अब फ्रेंड्स हम देखते हैं equality of matrix. Matrix कब इक्वल कहलाते हैं? कोई दो मैट्रिक्स हैं हमारे पास, वो कब इक्वल कहलाएंगे? Two matrix A and B are said to be equal if they are of same order, यानी जो मैट्रिक्स हैं उनका ऑर्डर, दोनों का ऑर्डर सेम हो, and all the corresponding element are same, यानी उसके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट से ए ए और बी एलिमेंट है। सपोज हम इसमें से जाके समझते हैं, यहाँ से जाके समझते हैं, ये ए और बी दो मैट्रिक्स हैं, तो उस कंडीशन में ए इक्वल टू बी कब होगा? ये मैट्रिक्स ए है और ये बी है। अगर ये ए और बी कब होगा, पहली बात तो इनका ऑर्डर जो है वो सेम होना चाहिए, यानी एम क्रॉस एन दोनों का ऑर्डर सेम होना चाहिए। जितने रोज ए में है उतने ही रोज बी में होने चाहिए और जितने कॉलम ए में है उतने ही कॉलम बी में होने चाहिए। फर्स्ट कंडीशन ये होगी। और सेकंड कंडीशन की हम बात करते हैं तो सेकंड कंडीशन ये होगी फ्रेंड्स हमारे पास कि ए वन वन जो है वो बी वन वन के बराबर होना चाहिए, ए वन टू जो है वो बी वन टू के बराबर होना चाहिए। इस तरह से हर एलिमेंट जो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट है वो सेम होना चाहिए, यानी ए आई जे बराबर बी आई जे होना चाहिए। अगर ये कंडीशंस फॉलो करती हैं तो हम कहेंगे जो मैट्रिक्स है वो इक्वल मैट्रिक्स हैं। जैसे ये एग्जांपल है हमारे पास ए बराबर वन टू थ्री फोर, अगर इसका कोई मैट्रिक्स जो इक्वल मैट्रिक्स होगा वो यही मैट्रिक्स इक्वल होगा, यानी इक्वलेंट मैट्रिक्स का मतलब है इसी का इक्वल मैट्रिक्स का मतलब है इसी का मैट्रिक्स, यही मैट्रिक्स इसके इक्वल हो सकता है, कोई और मैट्रिक्स इसके इक्वल नहीं हो सकता है। तो बी बराबर B one two three four, तो ए बराबर बी इस तरह से हम डिफाइन कर सकते हैं।